Employees Provident Fund Office, जिसे पहले जीपी फंड कहा जाता था, अब Employees Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन, इस समय सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की 15 मेंबर वाली team Employees Provident Fund Organisation के अंदर है और पड़ताल हो रही है कि Employees Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन में फेक विड्रावल केसेस की, यानी कोविड लॉकडाउन के टाइम में बहुत सारे लोगों की नौकरियां गई, प्राइवेट अलग-अलग प्राइवेट अलग-अलग इंस्टीट्यूशन के साथ जो लोग काम करते थे उन लोगों की तनख्वाह, उन लोगों को जब तनख्वाह मिलती है, तनख्वाह के साथ में ही उनका प्रोविडेंट फंड भी कटता है। उस प्रोविडेंट फंड का हिसाब किताब जो है वो Employees Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन रखती है, लेकिन मेरी जानकारी के मुताबिक Employees Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन में फेक विड्रावल केसेस बनाए गए, जिन फेक विड्रावल केसेस की वजह से बहुत बड़े पैमाने पर एम्बेजलमेंट हुई, फ्रॉड हुआ, लोगों के साथ फ्रॉड हुआ। उसी की पड़ताल करने के लिए additional superintendent of police CBI की अध्यक्षता में एक टीम इस समय Employees Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन के दफ्तर के अंदर है। रिकॉर्ड्स को खंगाला जा रहा है, रिकॉर्ड्स को खंगाल कर ये मालूम करने की कोशिश की जा रही है कि कितना बड़ा गफला है ये, कित, क्या वाकई ये एक स्कैम है। शिकायतें मिल रही थी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन को, लगातार सीबीआई के पास शिकायत आ रही थी। शिकायत वो लोग कर रहे थे जो अपना प्रोविडेंट फंड लेने के लिए Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन में के दरवाजे पर दस्तक देते थे। उन्हें यहां कहा जाता कि ऑलरेडी आपका प्रोविडेंट फंड जो है वो विड्रॉ हो चुका है, कोई और ले चुका है। ये मामले भी थे, अन्य और कई मामले हैं। यहां पर एक मामला ये भी है कि Employees Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन के वो कर्मचारी जो इस दफ्तर से रिटायर हो चुके हैं, जिनका अब इस दफ्तर से कोई लेना देना नहीं, लेकिन जिन जिन के प्रोविडेंट फंड के केसेस उन्होंने बनवाए हैं, जब उन्हें प्रोविडेंट फंड निकालना होता है तो वो रिटायर्ड कर्मचारी आपको इस दफ्तर में चक्कर लगाते नजर आते हैं। जब तक उन रिटायर्ड कर्मचारियों का आशीर्वाद ना हो, आपको आपका प्रोविडेंट फंड नहीं मिलता। सिर्फ इतना ही नहीं, उसके अलावा सिर्फ इतना ही नहीं, उसके अलावा ये भी होता है, उसके अलावा ये भी होता, ये भी इल्जाम Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन पर लगते रहे, आज की बात नहीं है, लगते रहे हैं Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन पर ये इल्जाम कि कर्मचारियों का प्रोविडेंट फंड जहां पर वो काम कर रहे होते हैं, चाहे कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, दुकान के ऊपर काम करने वाले कर्मचारी हैं, बाईस साल तीस साल काम करने के बाद अचानक जब वो अपना प्रोविडेंट फंड लेने के लिए अपने मालिक से गुहार लगाते कि मुझे अपना मेरा Provident Fund चाहिए, तो उस वक्त खाते बनना शुरू हो जाते हैं। उस वक्त प्रोविडेंट फंड उस वक्त प्रोविडेंट फंड की एंट्रीज होना शुरू हो जाती थी। उसके बाद जब वो यहां आते, 22 साल की, 30 साल की, 40 साल की मेहनत के बाद, नौकरी के बाद, एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करने के बाद 40 साल के बाद उनको पता चलता कि उनके Provident Fund में केवल मात्र एक लाख रुपया पड़ा हुआ है। उस वक्त फिर 2200, 2300, 2200, 2300, 2000, 2500 इस तरह का तमाशा करके वो दिखाया जाता था कि जी हम इनका Provident Fund लगातार कंट्रीब्यूट करते रहे हैं। Provident Fund को लेकर सरकार के दिशा निर्देश बिल्कुल साफ है। हर महीने पीएफ जो है एक मुलाजिम की तनख्वाह से कटेगा, वो पीएफ Employees Provident Fund के पास आएगा, यहां पर वो जमा होगा और उस Provident Fund में 50% जाहिर सी बात है एक मुलाजिम की तनख्वाह में से जो जो भी Provident Fund आएगा उसमें कंट्रीब्यूट करेगा दुकान का मालिक, उसके उसमें कंट्रीब्यूट करेगी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन, उसमें कंट्रीब्यूट करेगा वो सरकारी डिपार्टमेंट, जिस सरकारी डिपार्टमेंट के या जिस प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के आप कर्मचारी हैं। लेकिन होता क्या था, यही वो Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन है। आपको ठीक याद होगा आज से लगभग छह सात महीने पहले यहीं के एक बड़े कर्मचारी को धर दबोचा था एंटी करप्शन ब्यूरो ने। उन्होंने कहा था डिसप्रोपोर्शनेट एसेट्स इनके पास हैं, वो भी इस यहीं के कर्मचारी थे। कहानियां किस्से कई हैं, लेकिन आज सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की पंद्रह मेंबर की टीम ईपीएफ के दफ्तर में है और दफ्तर में मालूम यही करने आई है कि पता करें कि कितने फेक विड्रॉवल केसेस, क्या जो शिकायत मौसूल हुई है फेक विड्रॉवल केसेस को लेकर, उसमें सत्य कितना है। उस सत्य को मालूम करने के लिए इस समय सीबीआई की टीम यहां पर है। सीबीआई की टीम की छापेमारी का काम थोड़े दिनों पहले वो नगरोट सैनिक स्कूल नगरोटा में थी और आज सैनिक स्कूल नगरोटा के बाद Employees Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन में इस समय सीबीआई की टीम है। ये जानकारी आपको दे दें कि Employees Provident Fund एक मुलाजिम का हार्ड अर्न वो पैसा, वो मेहनत करके जो उसने पैसा कमाया होता है, जिस पैसे को वो जमा रखता है Provident Fund के तौर पर, और जिस पैसे को लेकर उसके मन में ये विचार होता है कि जब कभी मेरे घर में शादी ब्याह होगा, मेरे घर में कोई काम धाम होगा, मुझे मकान बनाना होगा, मुझे गाड़ी खरीदनी होगी, मुझे कोई भी ऐसा काम करना होगा, तो उस समय मैं Provident Fund के लिए एप्लीकेशन भरूंगा, एप्लीकेशन भरने के बाद मुझे Provident Fund मिलेगा। मगर जम्मू कश्मीर में होता क्या था, एप्लीकेशन तो भरी जाती थी, एप्लीकेशन भरने के बाद Provident Fund मिलेगा या नहीं मिलेगा ये डिपेंड करता था कि आप Employees Provident Fund के किस कर्मचारी से जान पहचान है आपकी, कौन सा रिटायर्ड कर्मचारी आपका खास है। और उसके बाद इल्ज़ाम तो ये भी लगते हैं कि 10% कमीशन लेकर पीएफ मिलता था, ये भी इल्ज़ाम लगते रहे हैं। सत्य कितना है इसमें वही मालूम करना है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की टीम को। और दूसरी एक और बदलाव जो पिछले दिनों में आया है, वो बदलाव ये आया है कि पहले ये Employees Provident Fund organisation Jammu Kashmir सरकार के अधीन थी, लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद बदलाव आया, अब केंद्र सरकार के अधीन है।
Employees Provident Fund Organisation. ये आपके सामने है। इस समय जो है अंदर पड़ताल चल रही है। Additional commissioner provident fund rail head complex Jammu, पड़ताल इस समय चल रही है। जानकारी अगर कुछ और हमें मिलती है तो आपके साथ उस जानकारी को जरूर साझा करेंगे। मगर सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का आज यहां पहुंचना, Employees Provident Fund Organisation के यहाँ छापेमारी करना, रिकॉर्ड्स की पड़ताल करना, इस बात को दर्शाता है कि आम आदमी GP Employees Provident Fund Organisation से दुखी कितना हो चुका था। मेरी जान सूत्रों के अनुसार और मेरी जानकारी के मुताबिक लगातार शिकायतें सेंट्रल ब्यूरो ऑफ सीबीआई को मिल रही थी, जिन शिकायतों में लोग ये कह रहे थे कि हमें आज भी अपना प्रोविडेंट फंड निकालने के लिए बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। शिकायतें ये मिल रही थी कि लॉकडाउन के पीरियड में जब सब जब सब कुछ बंद था, सारा कारोबार बंद था, नौकरियां गई लोगों की, जिन लोगों की नौकरियां गई उनके फर्जी केस बनाकर प्रोविडेंट फंड विड्रॉ किया गया, ये इल्जाम लगे। सिर्फ इतना ही नहीं, सीबीआई के पास ये शिकायतें भी गई कि जी मैं जब प्रोविडेंट फंड निकलवाने के लिए गया, मुझे कहा गया कि 10 परसेंट कमीशन दो तभी जाकर आपको प्रोविडेंट फंड मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। सीबीआई को ये शिकायतें भी मिली कि सालों से प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट ही नहीं किया गया, बिना कंट्रीब्यूशन के जिस समय अचानक कर्मचारी ने कभी अपना प्रोविडेंट फंड मांगा तो फर्जी केस बनाकर प्रोविडेंट फंड को विड्रॉ किया गया। ये सब शिकायतें सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन को मिली हैं। इन तमाम शिकायतों का कॉग्निजेंस लेते हुए आज सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की पंद्रह मेंबर की टीम यहां पहुंची है पड़ताल करने के लिए कि सत्य क्या है। शाम तक सीबीआई की टीम जब यहां पड़ताल मुकम्मल करेगी, मुकम्मल करने के बाद सीबीआई हैंडआउट इशू करेगी या डिटेल्स साझा करेगी, तो उन डिटेल्स को आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए इस समय की जम्मू संभाग की बड़ी खबर यही है कि सीबीआई की पंद्रह मेंबर की टीम इस समय Employees Provident Fund Organisation के अंदर है और खोज कर रही है, मालूम कर रही है कि क्या वो शिकायतें जो प्रोविडेंट फंड को लेकर उन्हें मिली हैं वो सच पे आधार सत्य पे आधारित हैं या नहीं।